नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। साथियों, बोर्ड परीक्षा 2020 को लेकर मुझसे बार बार एक सवाल पूछा गया था आपके द्वारा कि आप कभी तो बोलते हो कि एग्ज़ाम होगी, परीक्षा ली जाएगी, और अगले दिन आप बोल देते हो कि एग्ज़ाम नहीं होगी, तो ऐसा आप क्यों कर रहे हो? आप एक final जवाब क्यों नहीं दे रहे हो? बार बार ये अभ्यर्थियों के द्वारा पूछा गया है और बड़ी मात्रा में पूछा गया है। तो मैंने एक दो अभ्यर्थियों को कमेंट करके जवाब दिया है, लेकिन अब बहुत ज़्यादा पूछे जाने के कारण मुझे लगा मैं खुद आपको एक वीडियो बनाकर आपको एक जवाब दूँ कि आखिर मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। साथियों, आपको बता दूँ, शिक्षा यानी एजुकेशन भारत के संविधान के अंदर समवर्ती सूची के अंदर है। तो आप पूछोगे कि वो क्या होती है, तो आपको बता दूं, समवर्ती सूची वो होती है जिसमें केंद्र सरकार अपना कानून बना सकती है, राज्य सरकार अपना कानून बना सकती है। आप कहोगे वो ठीक है, आगे क्या? तो साथियों, इसका ये मतलब हुआ कि केंद्र ने अभी तक कोई कानून नहीं बनाया है, तो राज्य अब अपनी मर्जी से जो करना चाहे वो कर सकते हैं। यानी कोई राज्य एग्ज़ाम करवाना चाहे तो एग्ज़ाम करवा सकता है, कोई राज्य एग्ज़ाम ना करवाए तो एग्ज़ाम वो ना करवाए, क्योंकि उनका अधिकार है, उन पर कोई बाह्य बल आरोपित नहीं है। जबकि राज्य सूची के जो विषय होते हैं उसमें केवल राज्य सरकार ही अपना फैसला ले सकती है, केंद्र सरकार उसमें कोई दखल नहीं दे सकती। और जो संघ सूची के विषय होते हैं उसके अंदर केवल केंद्र सरकार ही नियम बना सकती है और संसद के अंदर नियम बनते हैं। तो इस नज़रिए से आप अगर देखें तो शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है, यानी यहाँ हर राज्य स्वतंत्र है नियम बनाने को, जब तक कि केंद्र उस विषय में कोई नियम ना बना दे। साथियों, मैंने आपसे कहा कि गोवा के अंदर एग्जाम होगी, तो वो न्यूज़ सौ प्रतिशत सच है, गोवा में एग्जाम होगी, टाइम टेबल आ चुका है। फिर मैंने कहा पंजाब के अंदर दसवीं बोर्ड की परीक्षा नहीं होगी, वो भी सच है। फिर मैंने कहा तेलंगाना गवर्नमेंट ने एडमिट कार्ड यानी कि हॉल टिकट प्रवेश पत्र जारी कर दिए हैं एग्जाम के लिए, वो भी बात सही है। अगली खबर में मैंने आपको कहा महाराष्ट्र के अंदर कॉलेज के एग्जाम नहीं होंगे, महाराष्ट्र के अंदर दसवीं बोर्ड के ज्योग्राफी और एक दो और विषय उनके एग्जाम नहीं होंगे, वो खबर भी सच है। फिर मैंने कहा हरियाणा के अंदर साइंस का पेपर जो दसवीं का बाकी रह गया वो भी नहीं होगा। यानी कि मैंने अभी तक आपको जो भी खबर दी है वो एक भी फेक नहीं है, एक भी झूठी नहीं है। मैंने राज्य के अनुसार खबरें दी है, लेकिन आप उन्हें अपने राज्य के हिसाब से ना लें। तो मेरा इन सब बातों का कहने का अर्थ ये है कि जो भी मैं ये खबरें दे रहा हूँ वो राज्य के हिसाब से दे रहा हूँ, कौन सा राज्य क्या फैसले ले रहे हैं। साथियों, आपको एक बात बता दूँ, अभी छत्तीसगढ़ के अंदर कोरोना पॉजिटिव केवल चार केस हैं, सिक्किम के अंदर जीरो केस है, गोवा के अंदर zero case, active zero case है। यानी इन राज्यों के अंदर कोरोना वायरस के केस कम हैं, तो ये राज्य क्यों एग्जाम नहीं लेंगे? आप ही बताइए, ये एग्जाम क्यों नहीं लेंगे? हाँ, ये हो सकता है राजस्थान के अंदर केस ज़्यादा है, मध्य प्रदेश के अंदर केस ज़्यादा है, इस कारण वो अभी टाइम टेबल नहीं जारी किया है, ना उन्होंने एग्जाम की बात की है। लेकिन गोवा ने टाइम टेबल क्यों जारी किया, उसका कारण यह है कि गोवा के अंदर अभी एक भी एक्टिव केस नहीं है, तो कोरोना वायरस का कोई केस है ही नहीं, तो वहाँ एग्जाम होगी। साथियों, अब आगे जो भी न्यूज़ दूंगा मैं वो राज्य के हिसाब से दूंगा, तो आप कंफ्यूज मत होइए। मैं जो भी न्यूज़ दूंगा वो सौ प्रतिशत सच होगी और वो रियल ऑथेंटिक खबर ही होगी। मैं ऐसे ही आपको गुमराह करने का मेरा कोई भी उद्देश्य नहीं है। और मैंने जो आपको वीडियोस के अंदर कहा है कि cbse की एग्जाम एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक होगी, वो सच थी। अब महाराष्ट्र, हरियाणा, पंजाब सरकार ने एग्जाम ना लेने का ऐलान किया है, वो खबरें भी सच है। दोनों अपनी अपनी जगह सच है, दोनों को एक जगह एक ही नज़रिए से देखने की कोशिश ना करें। आपके राज्य की खबर आएगी तो मैं आपको दे दूंगा, तो बने रहिए चैनल पर और I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। आइंदा से ऐसे कमेंट ना करें।